Hey guys, welcome back to Manisha commerce classes. जैसा कि आप सबको पता है कि हम financial accounting के mcqs कर रहे हैं। हमने जो सीरीज़ स्टार्ट की है आज उसका थर्ड वीडियो लेक्चर है। पहले हम दो पार्ट्स में mcqs कवर कर चुके हैं, दो लेक्चर्स कर चुके हैं, और आज का जो लेक्चर है इसमें हम capital and revenue के रिगार्डिंग mcqs करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है rupees twenty five hundred spent on the overhauling on purchase of second hand machinery. ठीक है, तो उसने क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो सेकंड हैंड मशीनरी हमने परचेज की है उसकी पूरी रिपेयर कराई है, उस पर जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ खर्च किए हैं वो क्या है? वो एक कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, या नन ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कैपिटल एक्सपेंडिचर। जब हम ओवरहॉलिंग करते हैं, ठीक है, कि सेकंड हैंड मशीनरी हमने परचेज की और उसकी पूरी तरह से रिपेयर करवाई ताकि उसे हम यूज़ में ला सकें, ठीक है, मतलब ये जो रिपेयर करवाई है, ये जो खर्चा करवाया है, जब हम, जब भी हम कोई एसेट खरीदते हैं उस पर कोई खर्चा करते हैं, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। देखिए कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में डिफरेंस क्या है? जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है ना वो एक बार होते हैं, राइट, वो एक बार होते हैं, मतलब वो नो रिकरिंग नेचर के होते हैं। और जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो बार बार होते हैं, मतलब वो रिकरिंग नेचर के होते हैं। जैसे कि हमने रिपेयर करवाई, ठीक है, कोई सेकंड हैंड मशीनरी खरीदी, उसकी रिपेयर करवाई और उसे इंस्टॉल करवा दिया, मतलब एक बार हमने उसकी अच्छे से रिपेयर करवाई ताकि उसे हम यूज़ कर सकें, ठीक है, तो वो हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर। बट जब हम उसकी हर साल रिपेयर करवाते हैं, हर साल उसकी सर्विस करवाते हैं ताकि हम उसे मेंटेन रख सकें, तो उसे हम बोलते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। क्लियर? जब हम किसी प्रोडक्ट को इम्प्रूव करने के लिए उस पर खर्चा करते हैं, ठीक है, किसी आइटम पे उसको इम्प्रूव करने के लिए खर्चा करते हैं, that is called capital expenditure. और जब हम उसे मेंटेन करने के लिए खर्चा करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? Revenue expenditure. नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a revenue expenditure. अब इनमें से कौन सा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है? तो ऑप्शंस हैं freight paid on purchase of plant and machinery. जब हमने प्लांट एंड मशीनरी खरीदी और उस पर फ्रेट पेड किया तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है नहीं, ये क्या है? कैपिटल एक्सपेंडिचर है। नेक्स्ट है legal expenses paid to acquire a property. एक प्रॉपर्टी खरीदने के लिए जो हमने लीगल एक्सपेंसेस पे किए हैं वो क्या है? वो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है। नेक्स्ट है annual white wash of the factory building. देखिए उसने क्या बोला, annual white wash of the factory building. Factory building पे हम एनुअली वाइट वॉश करवा रहे हैं तो ये इसको मेंटेन करने के लिए है, राइट, एनुअल खर्चा है, रिकरिंग नेचर का है, तो ये क्या है? Revenue expenditure. नेक्स्ट क्वेश्चन है loss caused by theft of cash by cashier after business hours is a. ठीक है, जो हमें लॉस हो रहा है, ठीक है, लॉस क्यों है कि जो कैशियर है, ठीक है, उसने कैश चोरी कर लिया आफ्टर बिजनेस आवर्स, तो ये किस टाइप का लॉस है? रेवेन्यू लॉस है, डेफर्ड रेवेन्यू लॉस है, या कैपिटल लॉस है? तो ये किस टाइप का लॉस है? C, that is capital loss. Next question है question number four, Share premium is a, share premium क्या है? देखिए शेयर प्रीमियम होता क्या है, जब भी हम शेयर्स इशू करते हैं, जैसे हमारे शेयर के, की फेस वैल्यू हंड्रेड है और हमने शेयर हंड्रेड की जगह वन ट्वेंटी का इशू कर दिया, राइट, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा का इशू कर दिया। जब हम एक्स्ट्रा रुपीज़ पे शेयर इशू करते हैं, ठीक है, ज़्यादा पैसे पे शेयर इशू करते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, शेयर प्रीमियम, राइट। तो ये क्या पूछ रहा है कि शेयर प्रीमियम क्या है, कैपिटल रिसिप्ट है, रेवेन्यू रिसिप्ट है या डेफर्ड रेवेन्यू रिसिप्ट है। तो शेयर प्रीमियम क्या है, कैपिटल रिसिप्ट है, क्योंकि ये वन टाइम रिसीव होगा, बार बार थोड़ी रिसीव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन, एजर्शन दी हुई है और रीजनिंग दी हुई है। एजर्शन में क्या है, damages paid on account of breach of contract to supply certain goods is a capital expenditure. ठीक है, जो हम डैमेजेस पे कर रहे हैं, ठीक है, on account of breach of contract to supply certain goods, कि हमने कोई कॉन्ट्रैक्ट है जो उसको ब्रीच कर दिया तो वो क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर है? नहीं, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं है, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। बिकॉज कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, जब हम किसी एसेट को खरीदते हैं, किसी एसेट को एक्वायर करने के लिए उस पर खर्चा करते हैं, तो वो होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट। नेक्स्ट बोल रहे हो वो such damages are incurred on the ordinary course of business, ये डैमेजेस है जो वो ऑर्डिनरी कोर्सेज में होते हैं, बिल्कुल ठीक, क्योंकि ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, राइट। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा, अ, कि फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है और सेकंड है जो वो इनकरेक्ट है। तो इसका सही आंसर होगा फाइव का, अ, डी। फर्स्ट स्टेटमेंट है जो वो इनकरेक्ट है और सेकंड है जो वो करेक्ट है। मैंने क्या बोला कि ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है और ये है जो वो बिल्कुल ठीक है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, amount spent on increasing the seating capacity in a cinema hall. अब देखो उसने क्या बोला है कि जो सिनेमा हॉल है उस पर हम खर्चा कर रहे हैं, क्या खर्चा कर रहे हैं, उसकी जो सीटिंग कैपेसिटी है उसको इंक्रीज कर रहे हैं, मतलब हम इसमें क्या कर रहे हैं, हमारे एसेट में इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, राइट। इंप्रूवमेंट कर रहे हैं तो इंप्रूवमेंट पे जो खर्चा करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, capital expenditure provide. जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो क्या प्रोवाइड करता है, कौन से बेनिफिट प्रोवाइड करता है हमें, short period benefit, long period benefit या वेरी शॉर्ट पीरियड बेनिफिट। तो जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो हमें लॉन्ग पीरियड बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, an amount of rupees thirty thousand spent on travelling expenses of company's director to a foreign trip for purchase of an asset to be used in production process. ठीक है, कंपनी ने क्या किया है, थर्टी थाउजेंड अपने कंपनी के डायरेक्टर के ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस पे खर्च किए हैं, क्योंकि वो फॉरेन गया था, फॉरेन के ट्रिप पे गया था। क्यों गया था, कंपनी के लिए एसेट परचेज करने, ठीक है, जो कंपनी की प्रोडक्शन प्रोसेस में काम आएगा। तो ये जो खर्चा है थर्टी थाउजेंड, ठीक है, वो कंपनी के लिए क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। देखिए खर्चा क्यों किया हमने कम, उसके ट्रिप पे खर्चा क्यों किया, बिकॉज वो कंपनी के लिए क्या करने गया है, एसेट परचेज करने गया है, ठीक है। तो ये जो खर्चा है ना हम उसके एसेट में ही ऐड कर देंगे, तो इस खर्चे को हम क्या बोलेंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्लियर।
नेक्स्ट है question number nine, recovery of bad debts is a, जब बैड, जब हमें बैड डेट रिकवर हो रहे हैं, ठीक है, रिकवरी ऑफ बैड डेट, तो ये क्या है, ये है रेवेन्यू रिसिप्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है amount spent on unsuccessful patent right is a, ठीक है, अनसक्सेसफुल फुल पेटेंट राइट पे जो हमने खर्चा किया है वो क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। उसने क्या बोला, even though the amount is large. Next है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है if the amount is large, या फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर है। देखिए उसने क्या बोला, amount spent on unsuccessful patent right, जब हम अनसक्सेसफुल पेटेंट राइट पे कोई खर्चा किया है तो हम उसे कहाँ लेके जाएँगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में लेके जाएँगे। तो ये क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, चाहे अमाउंट लार्ज है चाहे। Question is capital receipts are represented in, capital receipts को हम कहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं, बैलेंस शीट में, ट्रेडिंग अकाउंट में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, या फिर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में। तो देखिए कैपिटल रिसिप्ट्स क्या होती हैं, ये होती हैं हमारी लाइबिलिटीज़, ठीक है, तो इन्हें हम कहाँ शो करते हैं, बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड शो करते हैं। क्लियर, तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number A. Next question है preliminary expenses are an example of, preliminary expenses हैं जो वो किसका एग्जाम्पल हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट ऑप्शन है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, नेक्स्ट है capital expenditure, next is deferred revenue expenditure, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस है वो किसका एग्जाम्पल है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, brokerage on issue of shares and debenture is a, जो ब्रोकरेज पे करते हैं हम शेयर्स को इशू करने के लिए और डिबेंचर्स को इशू करने के लिए, तो वो किस टाइप का एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, या partially capital partially revenue expenditure है। तो जो ब्रोकरेज पे करते हैं हम, ठीक है, वो किस टाइप का एक्सपेंडिचर है, वो है deferred revenue expenditure. Next question है what is the difference between deferred revenue expenditure and prepaid expenses. ठीक है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में और प्रीपेड एक्सपेंसेस में डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो ऑप्शंस क्या है, accounting ट्रीटमेंट का, या एस्टिमेशन ऑफ अमाउंट का, या benefit for more than one accounting period का, या फिर नेचर ऑफ एक्सपेंडिचर का। तो जो इनका डिफरेंस है वो क्या डिफरेंस है, एस्टिमेशन ऑफ अमाउंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifteen, machinery was purchase for ten thousand and five hundred paid as wages for erection of machinery. दस हज़ार की मशीनरी खरीदी है और फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमने एज अ वेजेस पे किए हैं उसकी इरेक्शन के लिए। The account that should be debited is, ठीक है, तो कौन से अकाउंट को हम डेबिट करेंगे, वेजेस अकाउंट को, मशीनरी अकाउंट को, रिपेयर्स अकाउंट को, या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसमें हम क्या करेंगे, मैंने क्या बोला था, जब भी हम कोई एसेट खरीदते हैं, ठीक है, जब भी हम कोई एसेट खरीदते हैं और उस पर जो भी खर्चा कर रहे हैं उस एसेट में हम ऐड कर देंगे, मतलब दस हज़ार के बीच ऐड हो जाएगा पाँच सौ, तो कितना आ जाएगा दस हज़ार पाँच सौ, और इसको हम किसके साथ डेबिट करेंगे, मशीनरी अकाउंट के साथ। ठीक है, हम क्या लिखेंगे, machinery account debit to cash या फिर बैंक अकाउंट जो भी होगा। ठीक है, तो इस डेबिट किसको कर रहे हैं हम, मशीनरी अकाउंट को। तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number B, that is machinery account. Next question है An old machinery is purchase for ten thousand. हमने एक पुरानी मशीनरी खरीदी है टेन थाउजेंड की, इंस्टॉलेशन चार्जेस किए हैं उस पर वन थाउजेंड, ठीक है। दस हज़ार की मशीनरी खरीदी है, इंस्टॉलेशन चार्जेस कितने हैं एक हज़ार। उसके बाद उसने बोला है repair to the old machinery, ठीक है, रिपेयर किया है हमने ओल्ड मशीनरी पे कितनी, सेवन थाउजेंड की। तो रिपेयर अकाउंट को हम कितने के साथ डेबिट करेंगे? तो मैंने क्या बोला था कि एक बार जब हम कोई एसेट खरीदते हैं उस पर जो भी खर्चे आते हैं हम उस एसेट में ही ऐड कर देते हैं, राइट। तो जो मशीनरी हमने परचेज़ की है टेन थाउजेंड की, उस पर जो इंस्टॉलेशन चार्ज है वन थाउजेंड वो भी ऐड कर देंगे और उसकी जो रिपेयर करवाई है हमने फर्स्ट टाइम उसको भी हम उस पर ऐड कर देंगे, राइट। तो कितना आ गया एटीन थाउजेंड। ये जो एटीन थाउजेंड है, ये एटीन का एटीन थाउजेंड हम मशीनरी अकाउंट में ही डेबिट करेंगे, तो रिपेयर अकाउंट में हम कुछ भी डेबिट नहीं करेंगे। तो इसका सही आंसर क्या होगा, C, that is nil. Next question है question number seventeen, X limited spend rupees ten lakh toward construction of office building, ठीक है, दस लाख रुपए उसने ऑफिस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए खर्च किए। It also spend fifty thousand toward construction of temporary store and used the store for building construction purpose, ठीक है, पचास हज़ार रुपये उसने एक टेम्परेरी स्टोर बनाने के लिए खर्च किए ताकि उसमें हम सामान रखें, मतलब कंस्ट्रक्शन पर्पज़ के लिए उसे यूज़ कर सकें। On completion of building construction the store was dismantled and the material were sold for rupees twenty thousand, ठीक है, जब बिल्डिंग पूरी होगी, उसकी कंस्ट्रक्शन खत्म होगी, तो उन्होंने क्या किया, स्टोर को डिसमेंटल कर दिया और जो मटेरियल था उसको बेच दिया ट्वेंटी थाउजेंड का, राइट। उसके बाद उन्होंने क्या बोला है, mister A supervisor was paid sixty thousand as his salary, ठीक है, मिस्टर ए है जो सुपरवाइजर था उसे हमने क्या किया, sixty thousand as a salary pay किया क्योंकि उन्हें उसने कंस्ट्रक्शन के टाइम पे जो काम किया था, right. And he devoted two third of his time for building construction, और उसने अपना टू थर्ड टाइम है जो वो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन पे दिया था। तो हमने क्या निकालना है यहाँ पे, कैपिटलाइज्ड कॉस्ट निकालनी है ऑफिस बिल्डिंग की, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए जो टेन थाउजेंड है, टेन सॉरी क्या बोल रही हूँ, टेन लाख, टेन लाख जो खर्च किया ऑफिस बिल्डिंग पे, ठीक है, ये तो है अपना capital expenditure, plus fifty thousand, fifty thousand जो हमने स्टोर पे खर्च किया वो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। और ten lakh fifty thousand minus कर देंगे इसे, इसमें से ट्वेंटी थाउजेंड, क्योंकि ये पैसे तो हमारे पास आ गए, है ना, तो कितना आ गया, टेन लाख थर्टी थाउजेंड आ गया, राइट। अब उसने क्या बोला है कि जो सिक्सटी थाउजेंड है, ठीक है, सिक्सटी थाउजेंड इसका टू थर्ड निकाल लेंगे हम, क्योंकि जो सिक्सटी थाउजेंड हमने पे किया है ना सैलरी, उसका कितना निकालेंगे, टू थर्ड निकालेंगे, क्योंकि उसने टू थर्ड टाइम कंस्ट्रक्शन पे स्पेंड किया है, तो कितना आ गया ये फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा, है ना। टोटल कितना आ गया फोर्टी थाउजेंड, राइट। पहले कितना आया था हमारा ten thousand, sorry ten lakh, plus fifty thousand minus twenty thousand, मतलब कितना टेन लाख थर्टी थाउजेंड आया था हमारे पास निकल के। और, और उसमें हम क्या करेंगे, फोर्टी थाउजेंड जो डायरेक्टर की सैलरी है, सॉरी सुपरवाइज़र की सैलरी है, वो ऐड कर देंगे, क्योंकि उसने जो अपना टाइम डिवोट किया कंस्ट्रक्शन के लिए उसको भी हम कंस्ट्रक्शन में ऐड करेंगे। तो कितना आ गया टोटल टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड, राइट। तो जो ऑफिस की बिल्डिंग पे जो कैपिटलाइज्ड कॉस्ट है, ठीक है, जो खर्चा हुआ है टोटल, वो कितना हुआ है दस लाख सत्तर हज़ार का। तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number D, that is ten lakh seventy thousand. Next question है question number eighteen, a truck was purchased and after some time the name of the company was painted on it for advertisement purpose for rupees one thousand. ठीक है, हमने एक ट्रक खरीदा और उसके कुछ टाइम बाद, ठीक है, the name of the company was painted on it, company का नेम है जो उस पर पेंट किया गया फॉर एडवर्टीजमेंट पर्पज, ठीक है, वन थाउजेंड में। तो ये क्या है, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है? ठीक है, तो ये किस टाइप का एक्सपेंडिचर है, ये है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen, medium term loan obtained from bank for augmenting working capital. देखिए उसने क्या बोला है, मीडियम टर्म लोन लिया है हमने बैंक से, किसके लिए, वर्किंग कैपिटल के लिए। ठीक है, तो ये किस टाइप की रिसिप्ट है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या कैपिटल एक्सपेंडिचर है? पहले तो ये एक्सपेंडिचर नहीं होंगे, रिसिप्ट है, राइट। तो ये रेवेन्यू रिसिप्ट है या कैपिटल रिसिप्ट है, तो ये है रेवेन्यू रिसिप्ट। नेक्स्ट है, if repair of rupees hundred are done on a machinery then which account will be debited. अगर हमने किसी मशीनरी पे हंड्रेड रुपीज़ की रिपेयर करवाई है तो कौन से अकाउंट को डेबिट करेंगे? देखो उसने ये नहीं बोला ना अभी हमने मशीनरी खरीदी, उसे इंस्टॉल करवाया और उस पर रिपेयर की। इसने क्या बोला कि हमने एक मशीनरी पे रिपेयर करवाई है, राइट, जैसे कि हम हर साल करवाते हैं रिपेयर। ठीक है, तो ये जो हंड्रेड रुपीज़ रिपेयर्स क्या है ये हम किस में डेबिट करेंगे, ये हम डेबिट करेंगे रिपेयर अकाउंट में। क्लियर। नेक्स्ट है heavy advertisement expenditure should be treated as. जो हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर करते हैं, जैसे कि हमने एक साल एडवर्टीजमेंट पे इतना खर्च कर दिया, इतना हैवी खर्च कर दिया कि अब हमें कुछ आने वाले कुछ ईयर्स तक एडवर्टीजमेंट पे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो जैसे हम हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस करते हैं तो उसे हम क्या ट्रीट करते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रीट करते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो हम उसे क्या बोलते हैं, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलते हैं। नेक्स्ट है deferred revenue expenditure to the extent of not written off is shown in the balance sheet under the head. ठीक है, जो डेफर्ड एक्सपें-, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है जिन्हें अभी तक राइट ऑफ नहीं किया गया, उन्हें बैलेंस शीट में हम किस हेड के अंडर शो करेंगे, तो उन्हें हम शो करेंगे as a miscellaneous expenditure. Clear, उसे हम क्या शो करेंगे, as a miscellaneous expenditure.
A purchased a car on first June 2010, ठीक है, एक जून 2010 को ए ने एक कार खरीदी है पाँच लाख साठ हज़ार की और उस पर पच्चीस हज़ार रिपेयर पे खर्च किए हैं। देन उसने क्या बोला, ही पे टेन थाउजेंड एज इंश्योरेंस, दस हज़ार उसने इंश्योरेंस का पे किया हुआ है और पंद्रह सौ पेट्रोल का पे किया है, ठीक है। What amount should be debited to car account. तो मैंने क्या बोला था, जब भी हम कोई एसेट परचेज करते हैं और उसे वर्किंग कंडीशन में लाने के लिए या जब भी हम उसे इंस्टॉल करते हैं उस एसेट को, राइट, तो उस पर जितना भी खर्चा आता है एक बार हम उसे कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट करते हैं। तो इसने क्या बोला, पाँच लाख साठ हज़ार हमने उस खरीदी कार, ठीक है, पाँच लाख साठ हज़ार हो गया, प्लस पच्चीस हज़ार जो हमने उसकी रिपेयर करवाई है वो हो गया, ठीक है, प्लस टेन थाउजेंड उसका इंश्योरेंस चार्जेस प्लस पंद्रह सौ रुपये पेट्रोल का। मतलब आप बोलोगे कि जो इंश्योरेंस है और जो पेट्रोल है वो तो रिकरिंग नेचर के हैं, ठीक है, ये बार बार खर-, होने वाले खर्चे हैं। तो जब हम एक बार एसेट को खरीदते हैं, जब हमने एक बार कार को खरीदा है फर्स्ट टाइम, ठीक है, उसे वर्किंग मोड में लाने के लिए जो हम उस पर खर्चे कर रहे हैं वो कैपिटल कैपिटल नेचर के हैं, हम उन्हें as a capital expenditure treat करेंगे और उसके बाद जब हम पेट्रोल पे बार बार खर्चा करेंगे तो उसे हम रेवेन्यू ट्रीट करेंगे, राइट। तो इसका सही आंसर क्या होगा, five lakh sixty thousand plus twenty five thousand कितना होगा, five lakh eighty five thousand plus ten thousand, five lakh ninety five thousand plus fifteen hundred कितना हो गया, five lakh ninety six thousand five hundred, ठीक है, five lakh ninety six thousand five hundred, मतलब option number B. Next question है question number twenty four, X Y Z limited has a house for three years, ठीक है, एक्स वाई जेड लिमिटेड के पास एक हाउस है, ठीक है, for three years, it use it as a guest house और उन्होंने उसे गेस्ट हाउस यूज़ किया है। Now it incurred an expenditure for two lakh fifty thousand for repairing the roof of this house, और उन्होंने अब क्या किया है, उस हाउस की जो रूफ है उसको रिपेयर करवाने के लिए two lakh fifty thousand rupees खर्च किए हैं। Expenses incurred on such repairs are, तो जो एक्सपेंसेस किए हैं उन्होंने, ठीक है, जो एक्सपेंसेस किए हैं सच रिपेयर, इस रिपेयर पे जो एक्सपेंसेस किए हैं तो वो क्या है, देखिए वो कैपिटल एक्सपेंडिचर तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि इससे कोई इम्प्रूवमेंट तो नहीं हुई है। नेक्स्ट है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या फिर डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। देखिए revenue expenditure deferred revenue expenditure में क्या है कि जब हम कोई खर्चा करते हैं मेंटेन करने के लिए, ठीक है, या जो रिकरिंग नेचर का खर्चा है हम वो करते हैं तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में आता है। बट जब हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को एक लार्ज अमाउंट में करते हैं, जैसे ये टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है, ये एक लार्ज अमाउंट है, ठीक है, जब हम लार्ज अमाउंट में खर्चा करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलते हैं। नेक्स्ट है question number twenty five, which of the following expenses will not be included in the acquisition of plant, ठीक है, कौन से चार्जेस को हम एक्विजिशन ऑफ प्लांट में इंक्लूड नहीं करेंगे। फर्स्ट है परचेज प्राइस ऑफ प्लांट, बिल्कुल इंक्लूड करेंगे। इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस हैं, ये भी इंक्लूड होंगे। एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस हैं जो, ये इंक्लूड नहीं होंगे बिकॉज ये एनुअल चार्जेस है, राइट, ये हमारे रिकरिंग नेचर के हैं, ये किस में आएंगे, रेवेन्यू आइटम्स में आएंगे। Delivery charges of the plant है जो, ये भी आएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six, a new machine was purchased in Delhi and brought it to Jaipur factory site for installation. ठीक है, दिल्ली में मशीन खरीदी है और हम जयपुर फैक्ट्री साइट पे लेके आए हैं उसको। The machine was damage during transit, transit में वो डैमेज हो गई and repair expenses were incurred amounting to rupees twenty thousand, और उसकी रिपेयर करवानी पड़ी, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ उस पर खर्चा आया। ठीक है, such repair will be treated as, तो उस रिपेयर को हम क्या ट्रीट करेंगे, उसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट करेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रीट करेंगे, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रीट करेंगे या रिजर्व्स ट्रीट करेंगे। तो उस खर्चे को हम क्या ट्रीट करेंगे, उसे हम ट्रीट करेंगे as a revenue expenditure. Next question है question number twenty seven, revenue expenditure wrongly recorded as capital expenditure will result in. अच्छा, अगर हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को गलती से कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट कर दें तो क्या होगा। देखिए, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहाँ आते हैं, हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आते हैं। ठीक है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड। और कैपिटल एक्सपेंडिचर को हम कहाँ ट्रीट करते हैं, एसेट साइड ट्रीट करते हैं। और हम, मैंने क्या बोला कि अगर हमने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ना ट्रीट करके कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट कर दिया तो क्या होगा। मान लीजिए ये हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, एक मिनट, मान लीजिए ये हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है और ये हमारी बैलेंस शीट है। ठीक है, अब हमने मान लीजिए कि रिपेयर करवाई है प्लांट की, ठीक है, तो उसे हमने कहाँ रिकॉर्ड करना था, यहाँ पे रिकॉर्ड करना था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। बट हमने क्या किया, प्लांट की रिपेयर करवाई है जो उसे यहाँ पे ना रिकॉर्ड करके हमने उसे कहाँ रिकॉर्ड कर दिया, बैलेंस शीट में रिकॉर्ड कर दिया। इससे क्या होगा कि जो हमारी एक्सपेंसिव साइड है वो कम हो गई, राइट, ये हमारी एक्सपेंसिव साइड होती है ना, एक्सपेंसिव साइड कम हो गई, जिससे क्या हुआ, जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा शो हो जाएगा, राइट। और इधर क्या होगा, जो एसेट्स हैं हमारे, इधर हमने एसेट साइड शो कर दिया और इससे हम हमारे एसेट्स भी ज़्यादा शो होने लग जाएंगे, राइट। तो क्या होगा, over statement of net profit, एक तो नेट प्रॉफिट ज़्यादा शो होने लग जाएगा और सेकंड क्या, over statement of assets, asset भी ज़्यादा शो होने लग जाएंगे। क्लियर। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, which of the following statement is false, कौन सी स्टेटमेंट इनमें से फॉल्स है। Expenses in connection with obtaining a licence for running the cinema is capital expenditure. तो उसने क्या बोला है कि जब हम एक्सपेंसेस करते हैं, ठीक है, एक सिनेमा को रन करने के लिए हमने जो लाइसेंस लिया उस पर जो खर्च किया वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, बिल्कुल है, ठीक है, तो ये फॉल्स नहीं है। नेक्स्ट है heavy expenditure, heavy advertisement expenditure to introduce a new product is deferred revenue expenditure. मैंने पहले ही बोला था कि एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस वैसे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, बट जब हम हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस करते हैं, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एक्सपेंसेस। तो ये तो सही है, ये भी नहीं आएगा आंसर। नेक्स्ट है।
Cost of construction of building, ठीक है, cost of construction of building including cost of temporary huts for storing building material is capital expenditure. जैसे हमने पहले क्वेश्चन में किया था कि कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग है जो, ठीक है, उसमें वो जो भी टेम्प्रेरी हमने हट्स वगैरह स्टोर वगैरह बनाए हैं, ठीक है, उनका खर्चा भी हम एज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर ही करेंगे, ये भी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है the cost of rings and pistons of an engine change to change to increase its fuel efficiency. अच्छा, मैंने क्या बोला था कि जब हम किसी चीज़ की कैपेसिटी को, इसकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए खर्चा करते हैं तो उस खर्चे को क्या बोलते हैं, हम रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। बट उसने क्या बोला है कि जो हमने रिंग्स पे और पिस्टन्स पे खर्चा किया इंजन की, ठीक है, किसके लिए, इंक्रीज इट्स एफिशिएंसी, ठीक है, उसकी फ्यूल एफिशिएंसी को इंक्रीज करने के लिए, तो ये क्या होना चाहिए, कैपिटल एक्सपेंडिचर होना चाहिए। बट इसने क्या बोला है कि ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, तो ये क्या है, रॉन्ग। मतलब इसका सही आंसर क्या होगा, option number D. Next question है question number 29, expenditure incurred of rupees twenty thousand for trial run of a newly installed machinery would be. ठीक है, मतलब उसने क्या बोला है कि हमने न्यूली इंस्टॉल्ड एक मशीन न्यूली इंस्टॉल किया है और उसके ट्रायल रन के लिए जो हमने ट्वेंटी थाउजेंड खर्च किए हैं, ठीक है, तो वो कौन सा एक्सपेंडिचर है, तो ऑब्वियस तो कौन सा एक्सपेंडिचर है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 30, amount spent on increasing the seating capacity of cinema hall. ये क्वेश्चन पहले आ चुका है तो इसका आंसर आप खुद करेंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31, renewal fee for patent is, ठीक है, रिन्यूअल फीस जो हम पे कर रहे हैं किसी पेटेंट के लिए तो वो क्या होगी, कैपिटल एक्सपेंडिचर होगी या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, तो वो होगी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है, बिकॉज ये रिकरिंग एक्सपेंडिचर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, इसमें क्या बोला उसने, Shivam purchased an old building for 50 lakh. Shivam ने एक बिल्डिंग खरीदी है 50 लाख की। He demolish the building for the purpose of constructing shopping mall. तो उसने क्या किया, उस बिल्डिंग को डिमोलिश कर दिया क्योंकि उसने वहाँ पे क्या बनाना है, शॉपिंग मॉल बनाना है उसी साइट पे। देन उसने बोला है demolition cost was 1 lakh, demolition की कॉस्ट कितनी आई, 1 लाख की कॉस्ट आई, ठीक है। उसके बाद उसने बोला है construction cost of the mall was 35 lakh, construction पे कितना खर्चा आया, 35 लाख खर्चा आ गया। देन उसने बोला है ही inaugurated it and inauguration cost was 50,000। उसने जब सब बन के तैयार हो गया उसने उसकी इनोग्रेशन की और इनोग्रेशन पे खर्चा है 50,000। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होगा, देखिए जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो क्या होगा, देखिए 50 लाख की उसने बिल्डिंग खरीदी, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, राइट, प्लस उसने जो डिमोलिशन पे खर्चा किया, मतलब ये भी कंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग ही था हमारा, ठीक है, तो 1 लाख हमने ये भी आ जाएगा, और कंस्ट्रक्शन की है जो 35 लाख की ये भी आ जाएगा, ठीक है, मतलब इतना खर्चा तो हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा, दैट इज 86 लाख, ठीक है, इसका सही आंसर होगा ए। बट जो ये जो इनोग्रेशन की कॉस्ट है ना, ये इसका तो हमारी कंस्ट्रक्शन से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, इसलिए हम इसे कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट नहीं करेंगे, इसे हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में ट्रीट करेंगे, राइट। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 86 लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, इसमें क्या बोला है उसने, Rohit is in real estate business. Rohit है जो वो रियल एस्टेट बिजनेस में है। On six June 2014 he sold a penthouse for rupees four crore. ठीक है, उसने एक पेंट हाउस बेचा फोर करोड़ का, उसकी कॉस्ट कितनी थी, थ्री पॉइंट फाइव करोड़ थी। ठीक है, द अमाउंट रियलाइज्ड इज, तो जो अमाउंट रियलाइज हुई है उसे हम क्या बोलेंगे, कैपिटल रिसिप्ट बोलेंगे। Capital receipt and profit should be transfer to capital reserve, उसे हम कैपिटल रिसिप्ट बोलेंगे या प्रॉफिट है उसको हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे। रेवेन्यू रिसिप्ट बोलेंगे और जो प्रॉफिट है उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, या फिर कैपिटल रिसिप्ट बोलेंगे और प्रॉफिट को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, या रेवेन्यू रिसिप्ट बोलेंगे और प्रॉफिट को जनरल रिजर्व में। देखिए पहले हम ये देखेंगे कि रोहित काम क्या करता है। रोहित का बिजनेस किसके, रियल एस्टेट बिजनेस। उसका बिजनेस ही जब प्रॉपर्टी का है तो अगर वो कोई प्रॉपर्टी बेच रहा है तो उसके लिए वो तो रेवेन्यू आइटम होगी, राइट। जो मान लीजिए मैं, मेरा एक बिजनेस है गारमेंट्स का, राइट, और मैं प्रॉपर्टी बेच रही हूँ, मतलब मैं अपना एसेट बेच रही हूँ, तो वो मेरे लिए रेवेन्यू आइटम नहीं है, मेरे लिए वो कैपिटल आइटम है, राइट। बट जो रोहित है वो उसका तो बिजनेस ही रियल एस्टेट का, प्रॉपर्टी का बिजनेस है और वो प्रॉपर्टी ही सेल कर रहा है, तो उसके लिए तो वो रेवेन्यू आइटम होगी, राइट। तो जब उसने उस चीज़ को बेचा, उसने पेंट हाउस को बेचा चार करोड़ का, तो उसके लिए वो क्या है, वो रेवेन्यू रिसिप्ट है, राइट। और उससे जो फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी लाख का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, तो उसके वो कहाँ पे ट्रांसफ़र करेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। क्लियर है? तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number B, that is revenue receipt. Revenue receipt में रिकॉर्ड करेगा और प्रॉफिट है उसको कहाँ ट्रांसफर करेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, Deepavali advance given to employees is. जो हम दीपावली एडवांस देते हैं एम्प्लॉयज़ को, ठीक है, तो उसे हम कहाँ रिकॉर्ड करेंगे, capital expenditure, revenue expenditure, deferred revenue expenditure या नोट एंड एक्सपेंडिचर। तो हम उसे नोट एंड एक्सपेंडिचर उसे कहीं रिकॉर्ड नहीं करेंगे, एज एक्सपेंडिचर उसे हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। नेक्स्ट है the total of discount column on the debit side of the cash book is posted in the. उसने क्या बोला है कि जो डिस्काउंट कॉलम है, ठीक है, जब हम कैश बुक बनाते हैं ना, उसकी जो डेबिट साइड होती है, इधर वाली साइड डेबिट साइड होती है, ठीक है, इधर क्रेडिट साइड होती है, इधर डेबिट साइड होती है, राइट। तो जो डेबिट साइड का टोटल है कैश बुक का, उसे हम कहाँ पे पोस्ट करेंगे, तो उसे हम कहाँ पे पोस्ट करेंगे, हम debit side of discount allowed account में पोस्ट करेंगे। क्लियर, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट की डेबिट साइड में पोस्ट करेंगे, क्योंकि जो हमारी डेबिट साइड होती है ना कैश बुक में, ठीक है, वो हमारी होती है कौन सी साइड होती है, रिसिप्ट साइड होती है, ठीक है। जिस जो भी आइट, जो भी कैश हमें आता है, चेक्स आते हैं, वो सब हम डेबिट साइड रिकॉर्ड करते हैं, राइट। मतलब जब हमें, हमने किसी से कैश लिया है और उसको डिस्काउंट दिया है, मतलब डिस्काउंट अलाउ हो गया, राइट, तो हम उसे कहाँ रिकॉर्ड करेंगे, debit side of discount allowed में रिकॉर्ड करेंगे।
नेक्स्ट है question number thirty six, if repair cost is thirty thousand, ठीक है, रिपेयर कॉस्ट थर्टी थाउजेंड है, वाइट वॉश एक्सपेंसेस फाइव थाउजेंड है, okay, cost of extension of building is three lakh, ठीक है, कॉस्ट ऑफ एक्सटेंशन मतलब बिल्डिंग की एक्सटेंशन की है उस पर थ्री लाख खर्चा आ रहा है, और cost of improvement in electric wiring system, और हमने इलेक्ट्रिकल वायरिंग सिस्टम है जो उसको भी इम्प्रूव किया है, कितना, थर्टी थाउजेंड का, तो जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हैं वो कितने के होंगे, ठीक है, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितने के होंगे। देखिए जो रिपेयर कॉस्ट है थर्टी थाउजेंड ये एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, वाइट वॉश एक्सपेंसेस है फाइव थाउजेंड ये एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, राइट। बट जो एक्सटेंशन ऑफ बिल्डिंग है ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, और जो हमने इंप्रूवमेंट पे खर्चा किया इलेक्ट्रिकल वायरिंग सिस्टम थर्टी थाउजेंड ये भी क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है, एक तो थर्टी थाउजेंड है, ठीक है, रिपेयर कॉस्ट, और एक वाइट वॉश एक्सपेंस है फाइव थाउजेंड ये है, मतलब टोटल कितना हो गया thirty five thousand. Thirty five thousand क्या है हमारा option number B, right, option number B that is thirty five thousand. Next next question है question number thirty seven, the unexpired portion of capital expenditure is shown in the financial statement. ठीक है, जो अनएक्सपायर्ड पोर्शन होता है, ठीक है, कैपिटल एक्सपेंडिचर का, वो हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कहाँ शो करते हैं, obvious as an asset, asset side show करते हैं बैलेंस शीट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight, legal expenses incurred in defending a suit for breach of contract to supply goods is a, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ये है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine, money spend to reduce working और रेवेन्यू एक्सपेंसेस इज, ठीक है, हमने क्या किया है, मनी खर्च की है किसके लिए, ताकि जो हमारे रेवेन्यू एक्सपेंसेस हैं, जो वर्किंग एक्सपेंसेस हैं उनको रिड्यूस कर सकें, मतलब हम अपनी इंप्रूवमेंट पे खर्चा कर रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलेंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty, if repair cost is thirty thousand, ठीक है, रिपेयर कॉस्ट कितनी है, थर्टी थाउजेंड है, वाइट वॉश एक्सपेंसेस सिक्स थाउजेंड है, cost of extension of building is three lakh है, ये तो बिल्कुल पहले जैसे ही क्वेश्चन है, ठीक है, cost of extension of building three lakh है and cost of improvement in electric wiring system twenty two thousand eight hundred है, then the amount of expenses is, the amount of expenses, तो यहाँ पे उसने ना क्या बोलना था, अमाउंट ऑफ रेवेन्यू एक्सपेंसेस, ठीक है, रेवेन्यू एक्सपेंसेस बताने इसमें हमने कि रेवेन्यू एक्सपेंसेस कितने हैं, तो रेवेन्यू एक्सपेंसेस कितने हैं, रिपेयर कॉस्ट और वाइट वॉश एक्सपेंसेस, राइट, कितना आ गया thirty six thousand, that is option number C. आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है question number forty first, insurance claim received on account of machinery damaged by fire. Machinery है जो हमारी वो फायर की वजह से पूरी डैमेज होगी, ठीक है, हमने उसका इंश्योरेंस करवा रखा था तो हमें इंश्योरेंस क्लेम रिसीव हो गया, ठीक है, तो उस जो इंश्योरेंस क्लेम रिसीव हुआ है उसे हम क्या ट्रीट करेंगे, as a capital receipt, revenue receipt, capital expenditure या बिजनेस एक्सपेंडिचर। देखिए जब हम कोई एसेट खरीदते हैं तो उस पर जो खर्चा करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट। जब मशीनरी डैमेज ही हो चुकी है पूरी तरह से और हमें इंश्योरेंस क्लेम मिल रहा है तो ये भी तो वन टाइम मिलेगा ना, तो उसे हम क्या रिकॉर्ड करेंगे, as a capital receipt.
तो आज के हमारे जो क्वेश्चंस हैं 41 क्वेश्चंस थे, ये सारे के सारे क्वेश्चंस हमारे capital revenue से रिलेटेड थे, कंप्लीट हो चुके हैं ये हमारा टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो में हम कोई न्यू टॉपिक करेंगे, ऑब्वियस financial accounting के रिलेटेड ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें प्लीज़। थैंक।